जय हिंद साथियों, आज मैं फिर आपके सामने मैं क्लास लेकर आया हूँ, जीके के क्लास लेकर आया हूँ। उससे पहले एक इन्फॉर्मेशन आपके पास ये है कि अभी आपके एग्जाम के लिए, Indian Army Exam के लिए मैंने दो कोर्स लॉन्च कर दिया है, वीडियो कोर्स लॉन्च कर दिया है, जिसमें कि आप देखोगे देखोगे इंग्लिश के लिए वीडियो कोर्स है Army Clerk के लिए, और मैथ है, सभी के लिए कॉमन रहेगा। बाद बाकी जो भी आपका सिलेबस के से थोड़ा बाहर रहेगा उसको अलग से करवा दूंगा मैं। बाद में मैथ जो है वो टेक्निकल के लिए कर सकते हो, जीडी के लिए कर सकते हो, या फिर ट्रेडमैन के लिए कर सकते हो, या फिर क्लर्क के लिए कर सकते हो, ठीक है। तो अब आगे आते हैं। ये जो क्लास आप देख रहे हो ये क्लास होगा बारह होगा, ठीक है, बारहवां क्लास है। उससे पहले अगर आपने क्लास नहीं देखा है ग्यारह तक तो आप Army GK के प्लेस में जाकर आप देख सकते हो, सारा क्लास देख सकते हो आप, ठीक है। चलो मैं ज़्यादा टाइम लेता हूँ और क्लास स्टार्ट कर लेता हूँ। क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं हमेशा की तरह बोलता हूँ, अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन को ज़रूर बता दें, दबा दें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ, क्ला, क्लास अपलोड करूँ, आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन से मिल जाए, ठीक है। तो आज देखिए कि आप बीस क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन कर पाते हैं, आप मुझे सारे कमेंट करना लास्ट में, ठीक है। बाद में कि अभी जितना क्वेश्चन पता है आप उस क्वेश्चन का आप आंसर मेरे साथ ज़रूर करें, ठीक है। आपके सामने क्लासेस जो है मैं छः बजे और बारह बजे लेके आता हूँ, लेकिन छः बजे का टाइम आपका टाइम अब हो सकता है पाँच बजे मॉर्निंग में हो सकता है, ठीक है। अगर आपका क्लास छः पाँच बजे मैं कर दूँ तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करना कि सर पाँच बजे क्लास मैं लेके आ जाऊँगा, डेली लेके आ जाऊँगा, ठीक है। चलो पहले क्वेश्चन पढ़ लेता हूँ। आज का ये क्वेश्चन है, वर्ष 2011 का एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप किसने जीता, ठीक है। दो हज़ार ग्यारह का क्रिकेट जो हुआ था, ये वर्ल्ड कप हुआ था, किसने जीता था? ऑप्शन आपके पास है इंग्लैंड ने, भारत ने, पाकिस्तान ने या श्रीलंका ने। किसने जीता था? ये जीता था ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है भारत। कौन है? भारत। आगे है अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध दार्शनिक कन्फ्यूशियस किस देश का निवासी था? कन्फ्यूशियस जो थे वो किस देश के निवासी थे, ठीक है। ये एक फिलोसफर थे, जो कि ऑप्शन पहला है आपके पास ग्रीस, इटली, चीन या रूस। यानी कन्फ्यूशियस जो थे ये थे चीन के निवासी थे। किसके? चीन के निवासी थे। देखिए मैं आपको आंसर करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन आप लोग आंसर मेरे साथ जरूर करते रहें आप लोग, ठीक है। जब भी मैं ऑप्शन पढ़ता हूँ तब तक मैं आप आंसर जरूर कर देना है इसका आप, ठीक है। चलो आगे बढ़ता हूँ। दीन ए इलाही के प्रवर्तक का नाम क्या था? दीन ए इलाही जो बनाए थे वो किसने बनाए थे? किसने? मोहम्मद तुगलक ने, या फिर इब्राहिम लोदी ने, अकबर ने या शाहजहां ने? तो दीन ए इलाही, दीन ए इलाही जो बनाए थे ये बनाए थे कौन? तो अकबर ने। किसने? अकबर ने। ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर है। अपना आंसर चेक करते रहे, नोट करते रहे और क्लास के बाद मुझे बताना कि ट्वेंटी क्वेश्चन में से आपने कुछ ना क्वेश्चन किया है।
अगला है, भारत के दूसरे उपराष्ट्रपति का नाम क्या था? भारत के दूसरे उपराष्ट्रपति का नाम क्या था? ऑप्शन आपके पास है doctor Sarvepalli Radhakrishnan, Shri V V Giri, doctor Zakir Hussain या डॉक्टर गोपाल स्वरूप पाठक। तो कौन थे? ये थे ऑप्शन नंबर सी था, जो कि था डॉक्टर जाकिर हुसैन, यानी कि भारत के दूसरे उपराष्ट्रपति थे। तो आप मुझे कमेंट ये भी करो अभी कि बताइए पहले उपराष्ट्रपति कौन थे, भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे, ठीक है। और मुझे कमेंट आप ये भी करना कि अभी करंट में, अभी करंट में अभी उपराष्ट्रपति कौन है भारत के, ठीक है। मैं आपके कमेंट का वेट करूंगा मैं, ठीक है। चलो आगे है, पृथ्वी की परिधि कितनी है? पृथ्वी की परिधि कितनी है? बीस हज़ार मील, आठ हज़ार मील, पच्चीस हज़ार मील या उन्नीस हज़ार मील, कितनी है? वृत्त की परिधि जो है कितनी है? तो वृत्त की परिधि जो है लगभग वो पच्चीस हज़ार मील है परिधि, ठीक है। चलो आगे आता हूँ। अगला क्वेश्चन कह रहा है केन्या देश की राजधानी कौन सी है? यानी केन्या का, केन्या का कैपिटल कौन है, कैपिटल कौन सा सिटी है? ऑप्शन आपके पास है दार एस सलाम, नैरोबी, लाओस या कंपाला। तो केन्या देश की जो राजधानी है ये है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है नैरोबी है। कौन है? नैरोबी है। ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर है, ठीक है। चलो आगे बढ़ता हूँ। अगला क्वेश्चन कह रहा है क्षेत्रफल के आधार पर भारत में कौन सा राज्य सबसे बड़ा है? क्षेत्रफल के आधार पर भारत का कौन सा राज्य सबसे बड़ा है? ऑप्शन आपके पास है उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र या तमिलनाडु। तो गौर कर लीजिएगा क्षेत्रफल में, ना कि पॉपुलेशन यानी कि जनसंख्या में। तो कौन सा है क्षेत्रफल में? ये है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है राजस्थान है। कौन है? राजस्थान है। अगर मुझे ये कहता है कि पॉपुलेशन में कौन सा है, यानी कि जनसंख्या में कौन सा है, ये है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है उत्तर प्रदेश, ठीक है। जनसंख्या में है उत्तर प्रदेश, लेकिन क्षेत्रफल में कौन है? तो राजस्थान है। अगला है भारत के किस प्रदेश की जनसंख्या सबसे अधिक है? भारत के किस प्रदेश की जनसंख्या सबसे अधिक है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। तो अभी मैंने इसका आंसर बताया था कि जनसंख्या जो है सबसे अधिक है वो कहाँ है? ये है उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। चलो आगे आता हूँ। अगला क्वेश्चन कह रहा है माता टीला बांध किस राज्य में स्थित है? माता टीला बांध जो है ये किस भारत के किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा में, पश्चिम बंगाल में, उत्तर प्रदेश में या फिर मध्य प्रदेश में? तो ये कहाँ है? ये है माती टीला बांध जो है ये है उत्तर प्रदेश में है। कहाँ है? ये है उत्तर प्रदेश में है। आगे आता हूँ। अगला क्वेश्चन कह रहा है भारत के सबसे ऊंची पर्वत चोटी का नाम क्या है? देखिए कोई क्वेश्चन गौर से देखिएगा, भारत का पूछ रहा है ना कि विश्व का पूछ रहा है। देखिए विश्व का अलग है लेकिन ये भारत का पूछा जा रहा है। तो भारत का सबसे ऊंची चोटी जो है ये कौन है? पहला ऑप्शन आपके पास है माउंट एवरेस्ट, नंदा देवी, केटू या गॉडविन ऑस्टिन से कहते हैं हम लोग, या अन, अ, अन, अत्र अत्र पूर्णा या अन्नपूर्णा है, ठीक है।
चलो, तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, जो कि है के टू। के टू यानी कि गॉडविन ऑस्टिन को के टू भी कहा जाता है। तो आपका के टू आपका आंसर है, ठीक है। बात बाकी अब ये देख लो कि अगर मुझे पूछता है विश्व में, तो विश्व में है माउंट एवरेस्ट है, ठीक है, ठीक है। चलो, इसका हाइट कितना है? Eight thousand eight hundred forty eight metre, इतना इसका हाइट है। चलो आगे आता हूँ, जोहानसबर्ग नगर किस देश में है? जोहानसबर्ग जो है ये कौन से देश में है? ये सिटी कौन से देश में है? ऑप्शन आपके पास है अमे-, अमेरिका, जापान, इटली या दक्षिण अफ्रीका। तो ये है ऑप्शन नंबर डी है, जो कि दक्षिण अफ्रीका में है, जोहानसबर्ग है, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ, आगे कह रहा है क्या, किस देश में सबसे अधिक कोयला का उत्पादन किया जाता है? किस देश में सबसे अधिक कोयला का उत्पादन किया जाता है? पहला ऑप्शन आपके पास है भारत, रूस, चीन या अमेरिका, ठीक है। तो किस देश में किया जाता है तो कोयला का उत्पादन सबसे अधिक? तो ये किया जाता है रूस में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? ये किया जाता है रूस में किया जाता है। आगे आता हूँ, अगला क्वेश्चन कह रहा है किस देश में सबसे अधिक मूंगफली का उत्पादन होता है? किस देश में सबसे अधिक मूंगफली का उत्पादन होता है? उस देश का नाम बताना है आपको, भारत, रूस, चीन या अमेरिका। तो मूंगफली जो उत्पादन सबसे जो होता है, सब विश्व में सबसे अधिक जो होता है ये होता है भारत में। कहाँ होता है? भारत में सबसे अधिक उत्पादन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर है। आगे बढ़ता हूँ, अगला क्वेश्चन कह रहा है क्या, वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन हैं? नीति आयोग, देखिए पहले क्या था? पहले था योजना आयोग। क्या था? योजना आयोग था, ठीक है। माफ कीजिए यहाँ पर योजना लिखाई गया है, ठीक है, नीति आयोग, योजना आयोग था पहले, ठीक है। चल, अब क्या है, नीति आयोग है उसके बदले में। तो इसके जो अध्यक्ष होते हैं ये भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। कौन होते हैं? भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। लेकिन यहाँ पूछ रहा है उपाध्यक्ष कौन है? अभी जो है करंट में का ऑप्शन आपके पास है पी चिदम्बरम, डॉक्टर राजीव कुमार, मनमोहन सिंह या मोंटेक सिंह अहलूवालिया, यानी कि कौन है? तो अभी जो है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है डॉक्टर राजीव कुमार हैं, जो अभी नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। वे एक इकोनॉमिस्ट हैं, ठीक है, इकोनॉमिस्ट हैं अभी, ठीक है। चलो आगे आता हूँ, अगला क्वेश्चन कह रहा है क्या, चिपको आंदोलन किस प्रयोजन हेतु चलाया जा रहा है? चिपको आंदोलन जो है किससे संबंधित है? क्या दहेज हत्याओं को रोकने के लिए, गरीबी दूर करने के लिए, भूमि की कटाव को रोकने के लिए या पेड़ों को काटने से बचाने के लिए? देखिए चिपको आंदोलन जो है ये किससे संबंधित है? ये है ऑप्शन नंबर डी है, जो कि है पेड़ों को काटने से बचाने के लिए चिपको आंदोलन संबंधित है।
ठीक है, चलो आगे आता हूँ। अगला क्वेश्चन कह रहा है क्या भारत में प्रति हेक्टेयर चावल की उपज किस राज्य में सबसे अधिक होती है? भारत में प्रति हेक्टेयर चावल की उपज किस राज्य में सबसे अधिक होती है? पहला ऑप्शन है पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश या पश्चिम बंगाल। तो किस राज्य में होता है? ये होता है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि क्या है? पंजाब है। पंजाब की राजधानी कहाँ है? पंजाब की राजधानी कहाँ है? तो ये है चंडीगढ़। कहाँ है? चंडीगढ़ है। हरियाणा की राजधानी कहाँ है? तो चंडीगढ़ ही है। इसके पहले क्लास में मैंने बता दिया, पूछा था आपसे, इसका आंसर ये हो जाता है। ठीक है, वेस्ट बंगाल का राजधानी कहाँ है? ये है कोलकाता। उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ है? तो ये कहाँ है? लखनऊ है। ठीक है, चलो आगे आता हूँ। अगला क्वेश्चन कह रहा है क्या भारत में सबसे अधिक घनी आबादी किस राज्य में है? भारत में सबसे अधिक घनी आबादी किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में, बिहार में या पंजाब में या राजस्थान में? देखिए सबसे अधिक घनी आबादी है, सबसे ज़्यादा आबादी नहीं क्वेश्चन किया जा रहा है, सबसे अधिक घनी आबादी ये है ऑप्शन नंबर बी है, जो कहाँ है? बिहार में है। सबसे अधिक घनी आबादी कहाँ पर है? ये है बिहार में। ठीक है, अब आगे आता हूँ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कोरबा पावर प्रोजेक्ट किस राज्य में है? कोरबा पावर प्रोजेक्ट किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में है या फिर मध्य प्रदेश में है, राजस्थान में है या फिर पश्चिम बंगाल में है? तो याद कर लीजिए कोरबा पावर प्रोजेक्ट जो है ये है मध्य प्रदेश में। कहाँ है? मध्य प्रदेश में है ये कोरबा पावर प्रोजेक्ट है। जो बच्चे अभी मध्य प्रदेश के होंगे उन्हें पता ही होगा, वो सारे कमेंट करेंगे मुझे। अगर आप एमपी से अगर हो, एमपी की सिटी से हो तो आप सिटी का नाम ज़रूर मुझे बताना। ठीक है, चलो आगे आता हूँ। भारत में सबसे अधिक पटसन किस राज्य में पैदा होता है? भारत में सबसे अधिक पटसन किस राज्य में पैदा होता है यानी उपजाया जाता है? ऑप्शन है बिहार में या ओडिशा में, पश्चिम बंगाल में या केरल में। तो कहाँ पर भारत में पटसन जो है सबसे अधिक कहाँ उगाया जाता है? ये उगाया जाता है पश्चिम बंगाल में। कहाँ उगाया जाता है? पश्चिम बंगाल में। इसकी राजधानी कहाँ है? ये है कोलकाता। ठीक है, और केरल का कहाँ है? केरल का है तिरुवनंतपुरम। और उड़ीसा कहाँ है? उड़ीसा का है क्या? भुवनेश्वर। ठीक है, बिहार कहाँ है? ये है पटना। ठीक है, चलो आगे आता हूँ। अगला क्वेश्चन है, भारत में गन्ना सबसे अधिक किस राज्य में पैदा होता है? भारत में सबसे अधिक गन्ना किस राज्य में पैदा होता है? ऑप्शन आपके पास है उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब या मध्य प्रदेश। तो इसका कमेंट जरूर करें, अभी आप आंसर फटाफट जरूर कमेंट करें कि भारत में सबसे ज़्यादा गन्ना जो होता है ये होता है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर है। चलो आज है, आज का जो प्रश्न है क्वेश्चन ऑफ द डे जो है, ठीक है, क्वेश्चन ऑफ द डे जो है आज का, आप लोग सभी इसका आंसर कमेंट में करेंगे कि बटरफ्लाई वर्ड जो है, बटरफ्लाई वर्ड जो है ये कौन से खेल से संबंधित है? क्या क्रिकेट से है, क्या दौड़ से है, निशानेबाजी से है या तैराकी से है?
तो इसका कमेंट ज़रूर करें। अगर नहीं पता है तो आप कहीं से हेल्प लेकर भी आप कमेंट ज़रूर करना कि बटरफ्लाई जो है किससे संबंधित है, कौन से खेल से संबंधित है। तो आज के लिए बस इतना ही रहने दीजिए, मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए सभी से एक बार जय हिंद।